नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Vivek Bhardwaj. आप देख रहे हैं हमारे चैनल Technologywithvivek, जहां हम मोबाइल और कंप्यूटर टेक्नोलॉजी से जुड़े हुए काफ़ी सारे वीडियोस लेकर आते रहते हैं। आइए दोस्तों, आज का आज वीडियो लेकर आए हैं बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट एक टिप्स है आप लोगों के लिए, क्योंकि मोबाइल फ़ोन का इस्तेमाल ज़्यादातर आप सभी लोग करते हैं। जाहिर सी बात है पेमेंट भी करते होंगे, पासवर्ड भी डालते होंगे, और ये कितने ज़्यादा ज़रूरी हैं ये इस वीडियो में एक्सप्लेन करने की ज़रूरत नहीं है, आप सभी बेहतर तरीके से जानते हैं। आपको दोस्तों एक सेटिंग जो है चेंज करनी है। आपको मोबाइल फ़ोन्स का जो ऑप्शन होता है सेटिंग्स का, वहाँ जाना है। वहाँ चलने के बाद नीचे आइए और ये जो Google का ऑप्शन आपको दिख रहा है सेकंड लास्ट में, यहाँ पर टैप कीजिए। यहाँ आने के बाद जो है आप ऑटो फिल्स का जो ऑप्शन देख रहे हैं, इस ऑटो फिल्स के ऑप्शन पे आ जाइए। यहाँ आने के बाद ऑटो फिल विद Google, आपको Google के साथ ऑटो फिल पर चलना है। ये मैं इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि जितने भी पासवर्ड आपने अपने Google पर, जीमेल पर सेव किए होते हैं, और जाहिर सी बात है सभी लोगों ने किए होते हैं, तो आपको यहाँ आना है। इसको ध्यान से देखिए, नीचे एक दिख रहा है प्रेफरेंसेस। ये बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है दोस्तों आज के इस वीडियो के रिगार्ड्स। आप प्रेफरेंस पर आइए। प्रेफरेंसेस पर आने के बाद देखिए, मैं biometric दे रहा हूँ पहले इसको। ये जो दो ऑप्शन है ये मैंने बंद अभी आपको वीडियो बनाने के लिए किए हैं। आपको दोस्तों ये दोनों ऑन रखने हैं। पहला पढ़ लीजिए, जब भी आप कोई पेमेंट कार्ड की डिटेल भर रहे होंगे तो ये आपसे ऑथेंटिक biometric मांगेगा। इसी के साथ साथ दूसरा आप देख रहे हैं, जब आप कोई पासवर्ड फिल कर रहे होंगे तब भी ये आपसे biometric जो है ज़रूर मांगेगा। और इसका फ़ायदा क्या होगा कि मान लीजिए कोई भी व्यक्ति अगर इलीगल तरीके से, इलिसिट तरीके से आपके पेमेंट कार्ड की डिटेल कहीं से ले लेता है और उसको भरता है, या पासवर्ड उसको कहीं मिल जाता है और वो उसको वहाँ पर लॉगिन करने की कोशिश करता है, तो ये बिफोर लिखा हुआ है, इससे पहले biometric authentication मांगेगा आपका। इससे फ़ायदा ये होगा कि वो इसको एक्सेस नहीं कर पाएगा और आपके पेमेंट कार्ड की जानकारी होते हुए भी, पासवर्ड की जानकारी होते हुए भी वो आपके किसी भी क्रेडेंशियल का जो है गलत इस्तेमाल नहीं कर पाएगा। इसलिए इन दोनों सेटिंग्स को जो है ऑन रखना आप लोगों के लिए बहुत ज़रूरी है। और इसी के साथ आप ये जो देख रहे हैं और भी इन्फॉर्मेशन ये आपको ऑटोफिल से मिलती है। जैसे पर्सनल इन्फॉर्मेशन में आपको क्या-क्या भरना है, क्या नहीं भरना है, ये पूरा नीचे यहाँ पर दिया होता है। ये पूरी जानकारी आप यहाँ पर देख रहे हैं, ये आपको सेट कर लेनी होती है। ये आपसे पर्सनल इन्फॉर्मेशन यहाँ मांगते हैं। एड्रेस भी यहाँ पर जो है सेट किया होता है, तो वो एड्रेस भी आप Google मैप के माध्यम से सेट कर सकते हैं। हैं पासवर्ड्स, ये है वह सभी पासवर्ड्स हैं दोस्तों, आप ये देख रहे हैं।
जिन वेबसाइट्स के पासवर्ड हमारी जीमेल आईडी पे सेव हैं। तकरीबन ये पचास साठ सौ से ऊपर ही होंगे। अलग अलग आप एक के अंदर देखिए, जैसे अमेजन के अंदर दो अकाउंट है, डमियम के अंदर पाँच अकाउंट हैं, Facebook के अंदर दो अकाउंट हैं। इस तरीके से अलग अलग अकाउंट्स होते हैं और इनको मैनेज आपको करना होता है। नीचे आप आइए, चेकअप पर क्लिक करेंगे तो देखिए यहाँ पर चेकअप शुरू हो गया है। ये 51 पासवर्ड्स को चेक कर रहा है और आपको बहुत जल्द रिपोर्ट बना कर दे देगा कि आपके पासवर्ड जो है किस तरीके से काम कर रहे हैं। देखिए ये आ गए हैं। कॉम्प्रोमाइज़ पासवर्ड तो कोई नहीं है कह रहे हैं, लेकिन छः ऐसे पासवर्ड हैं जिनको यूनिक बनाने की आवश्यकता है और 59 ऐसे पासवर्ड्स हैं जो बहुत ज़्यादा वीक हैं, उनको स्ट्रॉन्ग बनाने की आवश्यकता है। तो दोस्तों आज के ज़माने में इतनी ज़्यादा मदद आपकी कोई नहीं करता है जितनी Google आपकी मदद करता है, ये बात आपको मान लेनी चाहिए और जैसा ये कहता है वैसा आपको करते रहना चाहिए। लास्ट आता है दोस्तों सेटिंग्स। यहाँ आने के बाद ये काफ़ी सारी ऐसी चीज़ें हैं जो आपके बहुत ज़्यादा काम आ सकती हैं, जैसे कि ऑफ़र टू सेव पासवर्ड आप अनेबल रखिए अगर आप कोई बहुत इंपॉर्टेंट काम कर रहे हैं और आपको लगता है कि ये पासवर्ड सेव होना ज़रूरी है, तो ये हर बार जब आप लॉगिन करते हैं तो आपको एक पॉपअप के रूप में दिखाई देता है और वहाँ पर आपसे पूछता है कि क्या आप इसको सेव करना चाहते हैं। ऑटो साइन इन, क्या ऑटो साइन इन आप करना चाहते हैं। Password alert, Google will notify you when your pass save password are found online, ये भी आपको अलर्ट देता है। और ये दो चीज़ें हैं, एक्सपोर्ट पासवर्ड और इम्पोर्ट पासवर्ड की। आप पूरी की पूरी कॉपी आपके पासवर्ड की जो है यहाँ से एक्सपोर्ट कर सकते हैं और उसको सेव कर सकते हैं। अगर आपको कहीं से इम्पोर्ट करने हैं आपके पासवर्ड तो सी एस वी फाइल जो होती है वह फाइल आपको Google पासवर्ड मैनेजर में हमारी आईडी पर क्लिक करने के बाद इंपोर्ट करनी है। इसके साथ आप स्क्रीन के शॉर्टकट्स बना सकते हैं। और ये जो है don't use screen lock, your screen lock is being use to unlock your encrypted data. और हमने जो है दोस्तों अपने स्क्रीन लॉक को, एनक्रिप्टेड डेटा को, पासवर्ड्स को, पास कीज़ को ओपन करने के लिए लगा रखा है। आप भी लगा सकते हैं, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। तो दोस्तों मैं आशा करता हूँ आपको ये Google की सेटिंग्स, पासवर्ड मैनेजर समझ आया होगा। बहुत ज़्यादा काम आपकी वीडियो आने वाला है, इसको अपने दोस्तों में शेयर कीजिए, जिनकी चिंता फिक्र आप करते हैं उन तक शेयर कीजिए। आप कमेंट के माध्यम से मुझे बता सकते हैं वीडियो कैसा लगा, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। मेरा नाम है Vivek Bhardwaj, thank you.